क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे। फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है हमें? ट्वेंटी फोर का वन अपॉइंट टू फाइंड करना है और फोर्टी सिक्स का भी वन अपॉइंट टू फाइंड करना है। ऐसे ही हमें एटीन का टू अपॉइंट थ्री फाइंड करना है इसके अंदर, फिर ट्वेंटी सेवन का टू अपॉइंट थ्री। हमें एक में ना दो दो करना है, सिक्सटीन का three upon four, thirty six का भी थ्री अपॉइंट फोर, ट्वेंटी का फोर अपॉइंट फाइव और थर्टी, थर्टी फाइव का भी फोर अपॉइंट फाइव। बहुत ईजी, बहुत ही सिंपल है। तो फर्स्ट है हमारा इसके अंदर one upon two of first है हमारा ट्वेंटी फोर और सेकंड है हमारा इसमें फोर्टी सिक्स। तो पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा फर्स्ट वाला है one upon two into twenty four, यहाँ पे हम इसको लिख देंगे, काट देंगे, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, क्या आ गया हमारा ट्वेल्व आ गया। यानी कि ट्वेंटी फोर का वन अपॉन टू क्या होता है, ट्वेल्व होता है। ऐसे ही one upon two into forty six, तो ये भी कट जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। तो फोर्टी सिक्स का जो वन अपॉन टू होता है वो होता है हमारा ट्वेंटी थ्री। ऐसे जो इसका सेकंड वाला है उसमें हमें करना है two upon three of first है हमारा इसका एटीन और सेकंड है हमारा इसका ट्वेंटी सेवन, यानी कि एटीन का भी टू अपॉन थ्री निकालना है, ट्वेंटी सेवन का भी टू अपॉन थ्री निकालना है। तो two upon three into eighteen क्या होगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन हो जाता है, और सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा। इसी तरीके से टू अपॉन थ्री को ये हमारा फर्स्ट है, इसका ये इसका हमारा सेकंड है, तो two upon three into twenty seven, three one जा थ्री, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, नाइन टू जा एटीन, तो ट्वेंटी सेवन का, ट्वेंटी सेवन का टू अपॉन थ्री कितना होता है, एटीन होता है। इसका जो अब हमारा थर्ड वाला है उसमें हमें बोला गया है कि हमें थ्री अपॉन फोर जो करना है, किसका करना है, सिक्सटीन का करना है और हमें करना है थर्टी सिक्स का। तो पहले three upon four into sixteen कर लो फर्स्ट वाला, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। इसका सेकंड कर लो, three upon four multiply thirty six, तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स होता है और नाइन थ्री जा कितना होता है। जो है हम डी देखते हैं, इसका जो डी है उसमें है, अभी हमने ए बी और सी कर लिया, डी वाले में four upon five of twenty, इसका फर्स्ट ट्वेंटी है, इसका सेकंड है थर्टी फाइव, ठीक है। तो four upon five multiply twenty हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी और फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, ये इसका फर्स्ट हो गया। इसका सेकंड क्या है, four upon five multiply thirty five, five one जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और सेवन फोर जा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा। यानी कि फोर, ट्वेंटी का जो फोर अपॉन फाइव होता है सिक्सटीन होता है और थर्टी फाइव का जो फोर अपॉन फाइव होता है वो ट्वेंटी एट होता है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर, अ, फाइव हमारा कंप्लीट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला गया multiply and express as the mix fraction. हमें जो क्या करना है इसमें मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इसके अंदर हमें उस मल्टीप्लाई करने के बाद को किसमें एक्सप्रेस करना है, मिक्स फ्रैक्शन में जो हमें इसको एक्सप्रेस करना है।
तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो मिक्स फ्रैक्शन है इसको चेंज करना पड़ेगा इम्प्रॉपर में। तो थ्री मल्टीप्लाई फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव में वन प्लस करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स अपॉन में फाइव आ जाएगा। ठीक है? अब हम इसको इसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। ट्वेंटी सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी एट अपॉन में फाइव आ जाएगा। अब हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करने के बाद हमारा आंसर आएगा fifteen is to three upon में फाइव। ठीक है? डिवाइड करके देख लो, फाइव को सेवेंटी एट से फाइव वन जा फाइव, यहाँ से हमारा टू आया, ऊपर से एट, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। क्या रिमाइंडर बचा? थ्री। तो ये हमारा क्या है? न्यूमिनेटर हो जाता है। ये हमारा डिनोमिनेटर है। ये हम इस साइड पे लिखेंगे जिससे हमारा ये मिक्स फ्रैक्शन जो है वो बनता है। अब देखो यहाँ पर जो है वो है six is to three upon four. पहले हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। तो six is to three upon four को करेंगे, फोर सिक्स कितना होगा, ट्वेंटी फोर। और ट्वेंटी फोर में हम थ्री प्लस कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन अपॉन में फोर। उसको मल्टीप्लाई करना है फाइव से। ट्वेंटी सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थर्टी फाइव अपॉन में आ जाएगा फोर। दोनों को डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा thirty three is to three upon में फोर जो है वो इसका आंसर आएगा। अब इसको भी पहले हम कर लेंगे इम्प्रॉपर में। फोर टू जा एट और वन, नाइन अपॉन में फोर। मल्टीप्लाई करना है सेवन से, सेवन नाइन जो हमारा आ जाएगा sixty three, sixty three upon में फोर, दोनों को डिवाइड करेंगे तो fifteen is to three upon में फोर आ जाएगा। यहाँ पे करेंगे हम इसको फोर मल्टीप्लाई, अब सिक्स थ्री जा एटीन और वन, नाइनटीन, नाइनटीन अपॉन में थ्री आ जाएगा। नाइनटीन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी सिक्स अपॉन में थ्री, दोनों को डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव अपॉन में twenty five is to one upon में थ्री आएगा। यहाँ पे भी हम इसको करेंगे फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन थर्टीन अपॉन में फोर इंटू सिक्स। देखो ये यहाँ पे कट सकता है हमारा, किससे, टू के टेबल से, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, तो thirty three sorry three thirteen को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आएगा थर्टी नाइन अपॉन में टू। दोनों को डिवाइड करेंगे तो nineteen is to one upon में टू आएगा। ठीक है, अब एफ में भी देखो three is to two upon five into eight है, तो हम फाइव को थ्री से करेंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू कितना हो जाता है हमारा सेवनटीन अपॉन में five multiply eight, seventeen eight से कितना होता है वन थर्टी सिक्स और अपॉन में आएगा हमारा फाइव। ठीक है, अब हम इन दोनों को डिवाइड जब करेंगे तो हमारा आएगा twenty seven is to one upon five जो है हमारा इसका आंसर आएगा। तो ये हमारा question number six. Question number seven देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला गया है find a one upon two, one upon निकालना है हमें two is to three upon four का और four is to two upon nine का हमें वन अपॉन टू जो है वो फाइंड करना है। ऐसे ही यहाँ पे हमें जो है फाइव अपॉन एट जो हमें निकालना है, three is to five upon six का, nine is to two upon three का हमें फाइव अपॉन एट निकालना है। तो पहला जो है हमारा फाइंड करना है जो हमें इसमें One upon two of two is to three upon four और ये हमारा फ़र्स्ट हो गया इसका इसका सेकंड हो गया हमारा four is to two upon nine ठीक है? तो वन अपॉन टू मल्टीप्लाई अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो फोर टू जा एट एट और थ्री इलेवन अपॉन फोर हो जाएगा। फ़र्स्ट वाला हम पहले करेंगे ना। तो अब इसको हम करेंगे मल्टीप्लाई इलेवन को टू वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन और फोर को टू से करेंगे तो फोर टू जा एट। दोनों को अब हम डिवाइड कर देंगे तो हमारा आएगा one is to three upon में एट। ठीक है, ये हमारा फ़र्स्ट हो गया। इसका जो सेकेंड हमारा ये है अब four is to two upon nine तो फोर इज़ टू इसका हमें वन अपॉन टू निकालना ना, मल्टीप्लाई नाइन फोर जा nine four thirty six thirty six में टू प्लस करेंगे तो थर्टी एट अपॉन में नाइन आएगा। थर्टी एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी एट, नाइन टू जा एटीन। अब जी जो हमारा जो है वो कट सकता है, नाइन टू जा एटीन है हमारा। आप चाहे इसको हम जो इसको डिवाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। अब चाहे हम इसको काट ले, टू से काट लेते हैं, टू नाइन जा एटीन, टू वन जा टू और टू नाइन जा एटीन, तो क्या आ जाएगा नाइनटीन अपॉन में नाइन और दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा two is to one upon में नाइन जो है वो इसका हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये अब इसका बी देखते हैं, फाइव अपॉन एट ऑफ़, पहले हम ये करेंगे फ़र्स्ट वाला मल्टीप्लाई सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन में हम थ्री प्लस करेंगे, एटीन में थ्री प्लस करेंगे, सॉरी फाइव प्लस करेंगे, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन में फाइव प्लस करेंगे तो ट्वेंटी थ्री अपॉन में सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे हमारा कुछ कट नहीं सकता इसलिए हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ट्वेंटी थ्री फाइव जा होता है हमारा वन वन फाइव और एट सिक्स जा फोर्टी एट। अब हम दोनों को डिवाइड कर देंगे क्योंकि कट नहीं रहा यहाँ पे, डिवाइड करके हमारा मिक्स फ्रैक्शन में आएगा two is to nine upon में फोर्टी एट। ठीक है, इसका जो बी है, इसका जो सेकंड है वो अब हम करते हैं फाइव अपॉन एट मल्टीप्लाई, देखो नाइन थ्री जा कितना होता है ट्वेंटी सेवन होता है, ट्वेंटी सेवन में टू प्लस करेंगे ट्वेंटी नाइन अपॉन में थ्री आ जाएगा। यहाँ पे भी हमारा जो है कुछ कट नहीं रहा तो हम क्या करेंगे इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वेंटी नाइन फाइव जा वन हंड्रेड फोर्टी फाइव और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा six six two one upon six is to one upon में ट्वेंटी फोर जो इसका आंसर आएगा डिवाइड करने के बाद मिक्स फ्रैक्शन में। ठीक है, तो ये हो गया हमारा इसका सेवंथ का बी, सेवंथ क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। एट्थ देखते हैं अब, देखो एट्थ में हमें बोला गया है Vidya and Pratap went for a picnic. Vidya Pratap जो पिकनिक पर गए हैं, their mother gave them a water bottle that contain five litre of water. उनकी मदर ने जो है उनको पानी की बोतल दी है साथ में जिसके अंदर पाँच लीटर पानी आता है। विद्या ने जो फाइव लीटर का टू अपॉन फाइव जो है वाटर पी लिया है और बचा हुआ पानी जो है वो प्रताप ने पी लिया। तो विद्या ने कितना पानी पिया हमें बताना, ये हमें फ्रैक्शन में दे रखा है ना। तो विद्या ने कितना पानी पिया और प्रताप ने कितना पानी पिया, जो प्रताप ने पानी पिया वो हमें फ्रैक्शन में निकालना है, लेकिन जो विद्या ने पानी पिया हमें फ्रैक्शन में दे रखा है, हमें क्वांटिटी में निकालना है। ठीक है, तो <clears throat> यहाँ हम करेंगे क्वेश्चन नंबर एट।
टोटल वाटर कितना है पहले हम वो लिख लेते हैं। एट्थ टोटल वाटर है फाइव लीटर, ठीक है, फाइव लीटर्स। अब फर्स्ट देखते हैं पहले हम वाटर जो फर्स्ट उन्होंने हमसे पूछा था, कंज्यूम्ड बाय विद्या। विद्या ने कितना पानी पिया है? Two upon five of five litre, यानी कि उसने फाइव लीटर का कितना पिया था? टू अपॉन फाइव। तो टू अपॉन फाइव और फाइव लीटर क्या होता है? Two upon five multiply five, five से फाइव कट जाएगा, क्या बचेगा? टू। यानी कि विद्या ने कितना पानी पी लिया था? विद्या ने जो है फाइव में से टू लीटर जो पानी पी लिया। ये फर्स्ट का आंसर आ गया। सेकंड का देखो, सेकंड में था कि प्रताप ने कितना पानी पिया था वो हमें फ्रैक्शन में निकालना है, ठीक है। अब बचा हुआ पानी कितना था? बचा हुआ पानी फाइव में से टू लीटर अगर, अ, उसने पी लिया विद्या ने तो थ्री लीटर बचेगा ना, ठीक है। तो हमें ये तो पता चल गया कि थ्री लीटर पानी जो है प्रताप ने पी लिया, क्योंकि बचा हुआ पानी प्रताप ने पिया था। अब वो हमें इसको फ्रैक्शन में निकालना है, तो हम क्या करेंगे इसमें fraction of water consumed by Pratap, जितना प्रताप ने पिया वो अब हम इसमें निकालेंगे। अब देखो पानी क्या है, एक बोतल है, वन, वन अपॉन वन का मतलब वन हो गया, इसमें से माइनस कर देंगे टू अपॉन फाइव, जो कि पानी फ्रैक्शन में जो विद्या ने पिया था, टू अपॉन फाइव जो मैं बुक पे दे रखा है, माइनस कर लेंगे, फाइव आ जाएगा हमारा नीचे कॉमन, क्योंकि दोनों का एलसीएम लेंगे तो फाइव ही आएगा। ऊपर क्या आएगा, वन फाइव जा फाइव, फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव, माइनस फाइव वन जा फाइव और टू से टू, तो थ्री अपॉन फाइव जो है वो प्रताप ने पानी पिया। ये हमने किसमें निकाला, फ्रैक्शन में निकाला है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज जो है टू पॉइंट टू कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियोस हेल्पफुल लगी हो। वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.